तो मित्रों, पिछले दो लेक्चर्स में क्योंकि हम Ancient Indian History के बारे में बात कर रहे हैं, भारत के प्राचीन इतिहास के बारे में बात कर रहे हैं, मैं आप लोगों के लिए पिछले जो दो वीडियोस लाया था उसमें से एक harappa सभ्यता की टाउन प्लानिंग थी और दूसरा वीडियो आप लोगों का था sources to know about ancient Indian history, Bharat के प्राचीन इतिहास के बारे में हमें कहां से पता लगता है। तो मैंने सोचा कि इसी सीरीज को हम कंटिन्यू करते हैं, लगभग दो तीन सेशंस और मैं आप लोगों के लिए प्रा-, प्राचीन भारत के इतिहास के ऊपर लाऊंगा, जिसमें से एक वीडियो आज रात को भी आएगा, उसके बारे में भी मैं आपको बताऊंगा। तो आज हम उसी सीरीज को कंटिन्यू करते हुए agricultural expansion in ancient history को कवर कर रहे हैं। देखिए मित्रों, आप लोग भी सोच रहे होंगे कि पिछली बार हमारा जो टॉपिक था वो sources to read Indian history के बारे में था। आमतौर पर ऐसे विषयों पे कम वीडियो बनाई जाती है, या आप यदि YouTube पे इस नाम से सर्च करोगे कि भारत के प्राचीन इतिहास में कृषि का कैसे विस्तार हुआ, पहली बात तो ये मन में टॉपिक आना भी बहुत ज्यादा बड़ी बात है, लेकिन यदि आप सर्च करोगे तो भी आपको इसके ऊपर कम, कम ही वीडियोस प्राप्त होंगे। फिर हम इस वीडियो को क्यों लाए हैं मित्रों? मेरा ऐसा मानना है कि प्राचीन भारत के इतिहास में यदि आप लोगों को एग्रीकल्चर का एक्सपेंशन समझ में आ जाता है, आपको समझ में आ जाता है कि भाई आर्य कैसे मूव कर रहे थे, तो आप लोगों को ऋग्वैदिक काल भी अच्छी तरीके से क्लियर होगा, later vedic period भी क्लियर होगा, mahajanpad पीरियड भी क्लियर होगा और मौर्य पीरियड भी क्लियर होगा। मोटे मोटे तौर पे मित्रों, मैं आप लोगों से भारत के प्राचीन इतिहास के 1200 इयर्स की बात कर रहा हूं, 1200 वर्षों की बात कर रहा हूं। मित्रों, ऋग्वैदिक काल से लेके मौर्य काल तक 1500 बीसी से लेके 320 बीसी, 321 बीसी तक और उसके कई वर्षों बाद तक भी एग्रीकल्चर एक्सपेंशन एक बहुत बड़ी भूमिका निभाएगा। इन चारों चैप्टर्स की जो सोल, जो आत्मा है, ऋग्वैदिक काल की बात करो, later vedic, उत्तर वैदिक काल, mahajanpad kal या भले मौर्य काल की बात कर लें, कृषि के विस्तार को समझना इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि इन चारों पीरियड में एग्रीकल्चर एक्सपेंशन ही आगे के परिवर्तन के मार्ग को तैयार करेगा, फ्यूचर के रोड मैप को तैयार करेगा। जैसे जैसे मित्रों एग्रीकल्चर एक्सपेंशन होता चला जाएगा, वैसे वैसे आप लोगों को इनमें चेंजेस होता हुआ दिखेगा। तो मैंने सोचा कि क्यों ना एक वीडियो आप लोगों के लिए बनाई जाए जिसमें हम कृषि के विस्तार को अच्छी तरीके से समझें। उदाहरण के लिए मतलब अर्ली vedic period के लोग, मतलब प्रारंभिक वैदिक काल के लोग कहां रहा करते थे।
उसके बाद उत्तर वैदिक काल तक आते आते वो कैसे भारत में later vedic period तक आते आते वो कैसे अंदर की तरफ आगे बढ़ने लगे थे, गंगा घाटी की तरफ आगे बढ़ने लगे थे। उसके साथ साथ कृषि कौन कौन से परिवर्तन अर्थव्यवस्था में लाया, तो मैंने आप लोगों के लिए पूरे एक चार्ट तैयार करा है। कृषि की मदद से राजव्यवस्था में कौन कौन से परिवर्तन आते हैं, एग्रीकल्चर एक्सपेंशन कैसे mahajanpad पीरियड और मौर्य पीरियड तक की यात्रा को तय करता है, इन पूरी चीजों के ऊपर मित्रों हम डिटेल से आज चर्चा करेंगे। तो मैं आशा करता हूं कि ये लेक्चर आपको बहुत मदद करेगा। इसके पीछे का थॉट प्रोसेस ही यही है। मुद्दे की बात पे मित्रों आते हैं कृषि का विस्तार और प्राचीन भारत के इतिहास में होने वाले बदलाव या परिवर्तन। Let us get started with the session of discussion for today. देखिए मित्रों, सबसे पहले मैं आप लोगों से एक सबसे बेसिक बात करना चाहूंगा। एग्रीकल्चर जो होता है ना, वो कैसे परिवर्तन के रास्ते को तैयार करता है। पीपीटीपी पे हम थोड़ी देर से आएंगे, लेकिन कृषि का विस्तार जो होता है ना, वो कैसे आगे चेंजेस के रास्ते को तैयार करता है। तो मित्रों, सबसे पहले हमें यह समझना होगा कि एग्रीकल्चर जब सरप्लस अवस्था में आता है, सरप्लस का मतलब हिंदी में क्या होता है? अधिशेष। अधिशेष का मतलब एक्स्ट्रा। अरे भाई, आज अगर आप बात करोगे तो भारत में आप लोगों को कई सारे वेयर हाउसेस, दुनिया में आपको कई सारे वेयर हाउस देखने को मिलेंगे। वहां पे अन्न स्टोर किया जाता है ना, गेहूं हो, चावल हो या दूसरे प्रकार के आप लोगों के वीट सीरियल्स या दूसरे आप लोगों के एडिबल आइटम्स हो, खाद्य पदार्थ हो। हम स्टोर तो तभी कर पा रहे हैं ना जब हमारे पास एक्स्ट्रा है, सरप्लस है। तो एग्रीकल्चरल एक्सपेंशन के साथ मित्रों सरप्लस इकोनॉमी आती है, अधिशेषी अर्थव्यवस्था आती है। लोग बागों के पास उतना होता है जितना उनको चाहिए, उससे ज्यादा होता है। सरप्लस इकोनॉमी का बेसिकली मतलब मित्रों होता है कई समय तक खाने की चिंता ना होना। बेसिकली इसका मतलब यह होता है। अब मित्रों एक बात आप समझिए, एक इकोनॉमी है जहां पे एक हजार लोग, एक हजार लोगों के खाने के पदार्थों का निर्माण कर पा रहे हैं। मतलब एक हजार लोगों को जो सर्वाइवल के लिए चाहिए, भोजन जो चाहिए उनको, उसका निर्माण भी एक हजार लोग कर पा रहे हैं। दूसरी तरफ ऐसी स्थिति आ जाए कि बीस लोग मिलके ही एक हजार लोगों के लिए खाना बना रहे हैं, तो मित्रों ये जो बाकी बचे हुए नाइन एटी लोग होंगे, इनको अपने आप में, इनको अपने आप को दूसरे कामों में एंगेज करने का मौका मिलेगा, अपॉर्चुनिटी मिलेगी। तो एग्रीकल्चर एक्सपेंशन की वजह से जब सरप्लस इकोनॉमी आती है, अधिशेषी अर्थव्यवस्था आती है, तो समाज के कुछ ऐसे लोग फ्री हो जाते हैं जो अपने आप को कृषि के अलावा दूसरे कामों में एंगेज कर सकते हैं। जैसे कि आप मान सकते हैं ट्रेड एंड कॉमर्स हो गया, व्यापार और वाणिज्य हो गया।
क्राफ्ट हो गया, आर्ट हो गए। तो मित्रों एक एक ये बात आपको याद रखना होगा कि जैसे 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 कृषि का विस्तार होता है और हम सरप्लस इकोनॉमी की तरफ आगे बढ़ते हैं, मतलब ऐसी स्थिति जब आती है कि जब हम एग्रीकल्चरल सरप्लस को अटेन करते हैं, कृषि में हम अधिशेषी हो जाते हैं, तब दूसरे लोगों को अपने आप को दूसरे कामों में एंगेज करने की अपॉर्चुनिटी मिलती है और इसके चलते ट्रेड एंड कॉमर्स बढ़ता है, व्यापार वाणिज्य बनता है, आर्ट क्राफ्ट ये सारी चीजें बढ़ती है। क्योंकि अपने आप को दूसरे कामों में एंगेज करने में तो मित्रों तभी मौका मिलेगा ना लोगों को। उदाहरण मैं आप लोगों को बताता हूं। आज मित्रों वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के फाउंडर हैं और उनका नाम है क्लोस श्वाब। तो क्लोस श्वाब ने किताब लिखी जिसका नाम है फोर्थ इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन। मैं आप लोगों को एकदम बेसिक से बताता हूं, चौथी औद्योगिक क्रांति। ठीक है भैया। तो भैया 2019 में यूपीएससी की परीक्षा में एक क्वेश्चन आया था आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के ऊपर, कृत्रिम बुद्धिमत्ता के ऊपर, कृत्रिम बुद्धिमत्ता, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। मित्रों जो ह्यूमन इंटेलिजेंस होती है उसको आप बोलते हो नेचर, नेचुरल इंटेलिजेंस या ह्यूमन इंटेलिजेंस। जब मशीन अपनी समझदारी को एग्जिबिट करने लगती है, इंटेलिजेंस दिखाने लगती है, तो उसको आप आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बोलते हो। उदाहरण के लिए यदि आप कंप्यूटर में, लैपटॉप में कभी भी हार्ड मोड में कठिन लेवल करके यदि आप लोग चेस का गेम खेलोगे तो इसमें बहुत ज्यादा प्रतिशत चांसेस हैं आप हारोगे, कंप्यूटर जीतेगा। तो जब आप हार्ड मोड पे मोड पे चेस को खेल रहे हो तो मशीन अपनी इंटेलिजेंस एग्जिबिट कर रही है, वो आपको भी हरा रही है, वो ह्यूमन को हरा रही है। इसको बोलते हो आप लोग कृत्रिम बुद्धिमत्ता या आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। अब मित्रों आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से जॉब लॉस का खतरा भी है और यही यूपीएससी में 2019 में 125 नंबर का आपसे ऐसे पूछा गया था कि भैया आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के रूप में कैसे मशीन ह्यूमन के कामों को, धंधों को कम कर देगी और उनकी मशीन्स मतलब रिप्लेस कर देगी। एग्जाम्पल के तौर पे मित्रों कार इंडस्ट्री में 95% तक का ऑटोमेशन होता है, मतलब कार इंडस्ट्री में 95% के आसपास काम केवल और केवल मशीन्स करती हैं, 5% जगह पे ह्यूमन की आवश्यकता पड़ती है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, कृत्रिम बुद्धिमत्ता, चौथी औद्योगिक क्रांति में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एक बहुत बड़ी भूमिका निभा रहा है और इसके कारण मित्रों जॉब लॉस का खतरा भी है, क्योंकि जिन लोगों के पास स्किल नहीं है उनकी जॉब तो चले जाएँगे। अब मित्रों यदि आप भारत के ऐसे परसेंटेज लोग जिनको अपने दूसरे खाने, दूसरे टाइम का खाना कैसे मिलेगा इसके बारे में जानकारी नहीं, अगर आप उन माइग्रेंट वर्कर से बोलोगे कि भैया चौथी औद्योगिक क्रांति आने वाली है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आ रही है, जॉब लॉस का खतरा बढ़ रहा है, तो क्या उन लोगों को बात समझ में आएगी? यार जिस व्यक्ति के सबसे बड़ा कंसर्न अगले टाइम के खाने की व्यवस्था करना है, उससे आप चौथी औद्योगिक क्रांति की बात करोगे तो कोई मतलब निकलेगा उसका? मित्रों, जब इंसान दो जूल के खाने की चिंता से बाहर निकलेगा तब तो दिमाग चलेगा ना। तो मेरा कहने का मतलब यही है कि जब इकोनॉमी आपकी सरप्लस होगी, जब आपकी अर्थव्यवस्था कृषि का विस्तार जब होता है, सरप्लस इकोनॉमी जब आप अटेन करते हो, तो दूसरे क्षेत्रों में भी विकास होता है। इंसान जब अगले खाने की व्यवस्था से बाहर निकलेगा तब तो ट्रेड एंड कॉमर्स का विकास होगा मित्रों, नहीं तो कैसे ट्रेड एंड कॉमर्स का विकास हो जाएगा? तो यह बात हमें समझना जरूरी है कि एग्रीकल्चर में जब हम सरप्लस की स्थिति को अटेन करते हैं तो कहीं ना कहीं ट्रेड एंड कॉमर्स का भी विकास होता है, व्यापार और वाणिज्य का भी विकास होता है। और मित्रों देखो, सीधी सीधी बात है कि जब जब ट्रेड एंड कॉमर्स का विकास होगा, अब आपने एग्रीकल्चर भी सरप्लस कर दिया और आपकी ट्रेड एंड कॉमर्स की भी मौज चल रही है, तो मित्रों इसी से टैक्सेशन सिस्टम भी बेहतर होगा, कर प्रणाली भी इसी से बेहतर होगी। अरे भाई, जब तक एग्रीकल्चर सरप्लस नहीं है तो राजा टैक्स लगाएगा काय पे, और राजा को टैक्स देगा कौन जब जनता के पास पैसा ही नहीं होगा तो। दूसरी तरफ मित्रों, व्यापार और वाणिज्य जब फूलेगा फलेगा तो कहीं ना कहीं उससे भी टैक्सेशन सिस्टम का विकास होगा। जितने ज्यादा व्यापार और उसमें मतलब चीजें होंगी उतना ही ज्यादा टैक्सेस, उतना ही ज्यादा टैक्सेस से मतलब जैसे कि आप लोगों को मैं बताता हूं, mahajanpad पीरियड में मित्रों, mahajanpad पीरियड में एग्रीकल्चर भी अच्छी स्थिति में था और ट्रेड एंड कॉमर्स भी अच्छी स्थिति में था। तो आप लोगों को mahajanpad पीरियड में 60 से भी ज्यादा टैक्सेस की जानकारी मिलती है। आप लोगों को मैं समझाता हूं, यहां पे आप लोग देखिए, आप लोगों को बेसिक में बता चुका हूं, अब इसी के हम ऊपर बिल्ड करना चालू करेंगे, इसी के ऊपर निर्माण करेंगे। तो ऋग्वैदिक काल में मित्रों एग्रीकल्चर की स्थिति बड़ी अंडर डेवलप्ड थी, कृषि की स्थिति बड़ी अंडर डेवलप्ड थी। और मित्रों एक बात आप मानो चाहे ना मानो कि भारत के इतिहास में एग्रीकल्चर को सरप्लस बनाने में दो चीजों ने बड़ा कंट्रीब्यूट किया था। एक तो आर्यों का माइग्रेशन जो, आर्यों का माइग्रेशन जो गंगा घाटी एरिया में हुआ, गैंगेटिक प्लेन्स में हुआ। जैसे मैं आप लोगों को बताता हूं मित्रों, ऋग्वैदिक पीरियड के यदि आप बात करोगे, ऋग्वैदिक काल की यदि हम बात करते हैं, तो ऋग्वैदिक काल में आर्यों का area basically north west India में रहा था, उत्तर पश्चिम भारत में रहा था।
अब धीरे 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 with the passage of time ये भारत के अंदर के एरिया में जाना शुरू करते हैं, इस एरिया में ये लोग आना शुरू करते हैं। और मित्रों आर्यों का later vedic period, उत्तर वैदिक काल में इन एरियाज की तरफ प्रस्थान करना उनके लिए कई सारी अपॉर्चुनिटीज को क्रिएट करेगा, क्योंकि मित्रों यह था गंगा घाटी का एरिया जहां पे काफी ज्यादा फर्टाइल लैंड थी, अलुवियल ट्रैक थे जहां पे। तो गंगा घाटी की और जैसे जैसे लोगों का प्रस्थान होता गया later vedic period में और mahajanpad पीरियड में, वैसे वैसे मित्रों लोगों को फर्टाइल लैंड मिलती चली गई और कृषि का विस्तार होता चला गया। तो एक तो एग्रीकल्चर के एक्सपेंशन में सबसे बड़ा रोल क्या निभाएगा, लोगों का धीरे धीरे गंगा घाटी एरिया की तरफ आना। जैसे कि आप लोगों को यहां पे पॉइंट भी दिख सकता है, आप लोगों को मैं दिखाना चाहूंगा, आप लोग देखें इसको, देखिए ये पॉइंट आप लोग देखें। By the sixth century BC we see a tremendous growth in the level of agriculture surplus. Sixth century BC मतलब मित्रों mahajanpad पीरियड। तो mahajanpad पीरियड में हम कृषि के विस्तार को देखते हैं। Although agriculture became the primary profession of the Vedic Aryans by the 10th century BC itself, but it was only in the 6th century the audience, sorry, Aryans यहां पे आना था, audience लिखा हो गया गलती से। But it was only in the 6th century BC the Aryans had entered into the extensive alluvial fertile plains of Gangetic Valley. क्या लिखा है इसमें कि 6th century BC में हमें भारत में एग्रीकल्चर में एकदम ट्रिमेंडस ग्रोथ देखने को मिलती है। हालांकि 10वीं शताब्दी में ही लोगों ने एग्रीकल्चर का प्रोफेशन अपना लिया था। भैया 10वीं शताब्दी से ही आर्यों का प्राथमिक कार्य, प्राथमिक व्यवसाय कृषि हो चुका था, लेकिन मित्रों तब उनका उतना एक्सपेंशन गैंगेटिक वैली में नहीं हुआ था। जैसे उनका 6वीं शताब्दी में गैंगेटिक वैली में और ज्यादा एक्सपेंशन होना चालू हुआ, जैसे वो गैंगेटिक वैली में आसपास के एरियाज में सेटल हुए, वैसे वैसे कृषि का विस्तार हुआ, क्योंकि यहां पे उन्हें alluvial fertile plains of Gangetic valley मिले थे। तो आप लोगों को मित्रों समझना होगा कि कृषि के विस्तार में एक सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट रोल आर्यों का गंगा घाटी की तरफ। और मित्रों आप लोग एक बात देखिए, देखो बड़ी इंटरेस्टिंग बात भारत के इतिहास में मित्रों है ये। आप एंशिएंट हिस्ट्री की बात कर लें, मिडिवल की बात कर लें मित्रों, आप भारत के प्राचीन इतिहास में भी मित्रों दिल्ली कैपिटल रही या गंगा घाटी के आसपास की ही कैपिटल रही, कभी दिल्ली कैपिटल रही, कभी मगध, कभी पाटलिपुत्र। ये तो मैंने आपको मौर्यों का उदाहरण दिया।
और मित्रों आप लोग यदि गुप्ताओं की बात करोगे तो ये भी गंगा घाटी के आसपास रही, प्रयाग उनकी कैपिटल हुआ करती थी। हर्षवर्धन के काल में मित्रों कनौज का इंपॉर्टेंस बढ़ा, तो कनौज भी इसी के आसपास के एरिया में है। दिल्ली सल्तनत पीरियड में भी दिल्ली कैपिटल थी, क्योंकि मित्रों इसका आर्थिक इंपॉर्टेंस था, गंगा घाटी का तो इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस है ना। और मित्रों मौर्य मुगल काल में भी दिल्ली कैपिटल थी, क्योंकि गंगा घाटी के आसपास का एरिया का एक प्रकार का मित्रों इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस है। तो ये चीज हमें बताती है कि एग्रीकल्चर के एक्सपेंशन में एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल आर्यों का गंगा की तरफ सेटल होना होगा। तो कृषि के विस्तार का एक कारण mahajanpad पीरियड में यह है कि अब लोग गंगा घाटी के आसपास में अच्छे से सेटल हो गए थे। दूसरा कारण मित्रों इसका है आयरन टेक्नोलॉजी। आयरन टेक्नोलॉजी, और ये मित्रों कारण सीधा सीधा जुड़ा हुआ है। कृषि के विस्तार से आयरन टेक्नोलॉजी सीधा सीधा जुड़ा हुआ है। मित्रों जैसे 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 आयरन टेक्नोलॉजी में लोगों का हाथ जमने लगा, और वो हाथ कब जमने लगा था मित्रों? वो हाथ जमने लगा था mahajanpad पीरियड में। कब जमने लगा था? mahajanpad पीरियड में जन्म, उनका हाथ जमने लगा था एग्रीकल्चर में, सॉरी आयरन टेक्नोलॉजी में। अब आयरन टेक्नोलॉजी से मित्रों लोग जैसे जैसे परिचित हुए, तो आयरन की मदद से मित्रों आयरन प्लो बने। उन प्लो की मदद से मित्रों वनों की कटाई भी हो सकती थी, आयरन की मदद से फसलों की छटाई भी हो सकती थी, जंगलों को काटा भी जा सकता था। तो आयरन टेक्नोलॉजी ने भी एग्रीकल्चर में अपना एक निश्चित इंपॉर्टेंस को निभाया था। उसके ऊपर भी मेरे पास पॉइंट है, आइए वो पॉइंट भी पढ़ लेते हैं। It was also the time when the Vedic Aryans discovered the use of iron technology in agriculture. All these factors combined together resulted into the significant growth of agriculture production in the 6th century BC. The state of surplus was successfully achieved. देखो भैया, दो कारण थे कृषि के विस्तार में सिक्स्थ सेंचुरी बीसी में या mahajanpad पीरियड में। पहला कारण था गंगा की तरफ सेटल होना, दूसरा कारण था आयरन टेक्नोलॉजी। तो मित्रों आप लोग एक कोरिलेशन याद रखिएगा, iron technology is directly proportional to the expansion of the agriculture. कृषि के विस्तार में आयरन टेक्नोलॉजी की प्रत्यक्ष भूमिका रहेगी, क्योंकि आयरन की मदद से मित्रों कई सारी चीजें हो सकती थी एग्रीकल्चर में। प्लो का निर्माण हो सकता था, जंगलों को काटा जा सकता था, फसलों की छटाई हो सकती थी। हालांकि मित्रों आयरन टेक्नोलॉजी के बारे में भी कुछ इतिहासकारों ने काउंटर आर्ग्यूमेंट भी दिया है, लेकिन अगर मैं उस काउंटर आर्ग्यूमेंट में अभी गया तो हमारे आधे घंटा केवल उसमें व्यतीत हो जाएगा। तो आयरन टेक्नोलॉजी का जो क्रिटिसिज्म है उसके बारे में वीडियो आप लोगों को आज रात साढ़े दस बजे ही मिल जाएगी। और मित्रों वहां पे मैंने हिस्ट्री ऑप्शनल के क्वेश्चन की चर्चा की है, आंसर राइटिंग का फॉर्मेट बताया है। तो एक क्लिप मैं आप लोगों को 20 मिनट की दूंगा, आयरन टेक्नोलॉजी का पूरा क्रिटिसिज्म और आंसर राइटिंग आपको वहां से पता लगेगी।
अभी तो आप लोग यही मान के चलिए मित्रों कि आयरन टेक्नोलॉजी का एग्रीकल्चर में बहुत ज्यादा कंट्रीब्यूशन रहेगा। चलिए अब देखते हैं। तो मित्रों ऋग्वैदिक पीरियड में तो आयरन टेक्नोलॉजी थी ही नहीं, तो मित्रों एग्रीकल्चर भी अंडर डेवलप्ड था। मेरी बात आपको समझ में आ रही है? आयरन टेक्नोलॉजी नहीं है, फसलों की छटाई कैसे होगी, वनों की कटाई कैसे होगी और प्लो का इस्तेमाल कैसे किया जाएगा। आयरन टेक्नोलॉजी नहीं थी, इसलिए भैया एग्रीकल्चर आप लोगों का बहुत अंडर डेवलप्ड था। और जब तक आपका एग्रीकल्चर अंडर डेवलप्ड है तो आपकी इकोनॉमी सरप्लस तो हो ही नहीं सकती है। और जब आपकी इकोनॉमी सरप्लस नहीं है तब लोग बाग अपने आप को दूसरे कामों में एंगेज तो करेंगे नहीं, तो ट्रेड एंड कॉमर्स भी बहुत अंडर डेवलप्ड था आपका। ये पूरी चीजें मित्रों रिलेटेड है, इसलिए मैं आज कृषि के ऊपर लेक्चर ले रहा हूं, क्योंकि कृषि ही ट्रेड एंड कॉमर्स को बढ़ाएगी। जब एग्रीकल्चर सरप्लस होगा, देखो भैया जब दो जूल के खाने की चिंता से व्यक्ति निपट पाता है ना, तब तो वो यूपीएससी की तैयारी करेगा, तब तो वो अपने आप का मन लगाएगा दूसरे कार्यों में। लेकिन इंसान का सबसे प्राथमिक चिंता का मुद्दा ही जब दूसरे टाइम के खाने की व्यवस्था करना है, और भारत में यह हार्श रियलिटी है कि आज भी हमारी जनसंख्या का बहुत बड़ा प्रतिशत अपने दूसरे जूल के खाने के लिए ही स्ट्रगल कर रहा है। मित्रों आज मैं इस बात को कहने के लिए मजबूर हो चुका हूं, भले ही आज हमारी इकोनॉमी एक सरप्लस इकोनॉमी है, भले ही हम चौथी औद्योगिक क्रांति की बात कर रहे हैं, बहुत बड़ा प्रतिशत हिस्सा देख के बड़ा दुख होता है आज भी दो जूल के खाने के लिए मित्रों, खासकर इस कोविड की बाद, कोविड के बाद से कैसे स्ट्रगल कर रहा है। तो मित्रों ये तो एक फंडामेंटल प्रश्न उठा देता है हमारे ऊपर कि भैया आज हम सरप्लस होते हुए भी सबसिस्टेंस है, आज हम एक सरप्लस अर्थव्यवस्था होते हुए भी लोगों को मित्रों दो जूल के खाने को मुहैया नहीं कर पा रहे। अब मित्रों इसमें काफी आप लोग सोच रहे होंगे कि सर ये नेगेटिव बात आप क्यों कर रहे हैं, सरकार अपना प्रयास कर तो रही है। तो मित्रों अब इस डिबेट में मैं आज नहीं जाऊंगा, वैसे ही हम सभी लोग इतना दुख से गुजर रहे हैं तो मैं कभी और के लिए इस बात को छोड़ता हूं। आप लोगों से मैं बात करने के लिए लाइव लेक्चर में जरूर आऊंगा, जल्दी आऊंगा। समझने की बात यह है मित्रों कि ऋग्वैदिक पीरियड में संभावनाएं नहीं थी, कृषि आपका सेकेंडरी पेशा था, आयरन टेक्नोलॉजी थी नहीं, trade and commerce under developed थी। और मित्रों आप लोग जानते हैं कि जब trade and commerce under developed होगी तब टैक्सेशन सिस्टम का कैसे विकास होगा। अरे भैया व्यापार और वाणिज्य होगा तब तो आप कर लगाओगे, जब व्यापार और वाणिज्य नहीं है तो कर काय पे लगाओगे, ठेंगे पे लगाओगे क्या? नहीं लगा सकते ना। later vedic period में मैंने आपसे एक पॉइंट पढ़ाया था, बोला था कि 1000 बीसी से लोगों ने मेन प्रोफेशन के रूप में एग्रीकल्चर को अपना लिया था। लेकिन मित्रों आयरन का, लोगों का आयरन टेक्नोलॉजी से परिचित तो हो गया था later vedic period में, लेकिन अभी उसको वो अपने हित में उतना यूज नहीं कर पा रहे थे, अपने इंटरेस्ट में उतना यूज नहीं कर पा रहे थे। एग्जाम्पल के तौर पे आयरन टेक्नोलॉजी से का लोगों का परिचय 1000 बीसी से 600 बीसी के बीच के पीरियड में, मतलब later vedic period में इनका आयरन से परिचय हो गया था।
लेकिन लोग बाग अभी तक उतने टेम्परेचर तक नहीं पहुंचे थे। अब मित्रों आयरन को तो हीट करा जाता है, हथौड़ा का मार उस पर करा जाता है और फिर आयरन को हीट करके ही आप उसके शेप को बदल सकते हो। आयरन के, आयरन को एक निश्चित टेम्परेचर तक आप हीट करोगे उसके बाद ही तो उसका आकार बदला जा सकता है ना उस पर हथौड़ी की मार से। later vedic period में लोग आयरन टेक्नोलॉजी को डिस्कवर कर लेते हैं, लेकिन अभी तक लोग बाग उस टेम्परेचर को डिस्कवर नहीं कर पाते, उतने टेम्परेचर तक नहीं पहुंच पाते जहां तक लोहे को गर्म करके जैसा चाहे शेप देना चाहे दे सके। तो later vedic period में आयरन अवेलेबल तो था, लेकिन इसका एग्रीकल्चर में कंट्रीब्यूशन मिनिमम था। अब मित्रों आप लोग यही बात तो मैं आपको समझा रहा हूं। देखिए मित्रों आप लोग कि ऋग्वैदिक काल में लोग बाग नॉर्थ वेस्ट तक रहे, later vedic period में इन्होंने थोड़ा इस एरिया में एक्सपेंशन करा गंगा की वैली में, और mahajanpad पीरियड तक आते आते इस एरिया में सेटल हो गए। देखो आप लोग चेंजेस को समझो, मेरी बात को मित्रों आप समझिए। मैं आप लोगों के लिए ये ग्राफ निकालता हूं। हमने एग्रीकल्चर में रोल किसका माना है? तो हमने कृषि में रोल माना है, एक तो माना है आर्यों का माइग्रेशन का गंगा वैली की तरफ, और दूसरा कंट्रीब्यूशन माना है आयरन टेक्नोलॉजी का। mahajanpad पीरियड में क्या हुआ? mahajanpad पीरियड में लोग एक तो गंगा की तरफ भी सेटल होने लगे, तो पहला तो पॉजिटिव ये हुआ कि भैया बढ़िया सेटल हो गए वो लोग। दूसरा, mahajanpad पीरियड में आयरन टेक्नोलॉजी से भी लोगों का परिचय हो गया। mahajanpad पीरियड तक आते आते लोग उतने टेम्परेचर तक भी पहुंच गए थे जहां पे जैसे भी लोहे को शेप दिया जाए वो दिया जा सकता था। तो मित्रों mahajanpad पीरियड में आप तो, आपको एकदम से क्यों दिखता है एग्रीकल्चर का एक्सपेंशन, क्यों आप लोगों को सरप्लस इकोनॉमी दिखती है, और क्यों ट्रेड एंड कॉमर्स का एकदम से विकास हो जाता है, क्यों टैक्सेशन सिस्टम का एकदम से विकास हो जाता है, और टैक्सेशन सिस्टम के विकास के साथ कैसे राजा की पावर एकदम से बढ़ने लगती है। मित्रों ये सभी चेंजेस हो रहे हैं एग्रीकल्चर की एक्सपेंशन की वजह से। और एग्रीकल्चर एक्सपेंशन के कारण क्या है? गंगा घाटी की तरफ जाना और उसके साथ साथ आयरन से परिचय होना। एक और बार बताता हूं, लोग बाग गंगा की तरफ सेटल हो रहे थे, आयरन टेक्नोलॉजी का कंट्रीब्यूशन बढ़ रहा था, जिसके चलते कृषि का विस्तार हुआ, जिसके चलते अधिशेषी अर्थव्यवस्था आई, जिसके चलते लोग बागों ने अपने आप को ट्रेड एंड कॉमर्स में एंगेज किया। और मित्रों देखो, ट्रेड एंड कॉमर्स जब भी बढ़ता है तब मोनेटाइजेशन भी बढ़ता है, मुद्रा प्रणाली का प्रचलन भी बढ़ता है। यार व्यापार और वाणिज्य नहीं होगा तो आप मुद्रा का करोगे क्या? भैया व्यापार और वाणिज्य होगा तभी तो आपको करेंसी की जरूरत पड़ेगी ना मींस ऑफ एक्सचेंज के लिए।
तो एग्रीकल्चर एक्सपेंशन ने सरप्लस इकोनॉमी कर दी, जिससे लोगों ने अपने आप को दूसरे कामों में एंगेज किया, जिसके चलते मुद्रा प्रणाली का प्रचलन बढ़ा, टैक्सेशन सिस्टम एकदम से विस्तार हो गया, साठ प्रकार के नए टैक्सेस आ गए और जिसके चलते राजा की पावर बढ़ी। अब देखिए मित्रों, एक बात आप समझो कि second phase of urbanisation mahajanpad period में ही क्यों आया? कनेक्टिंग द डॉट्स हो पा रही है। नगरीयकरण का द्वितीय चरण mahajanpad पीरियड में क्यों आ पाया? क्योंकि मित्रों ये पूरे इकोनॉमिक फैक्टर्स उस रास्ते को तैयार कर रहे थे। आगे बढ़ने से पहले कुछ पॉइंट पढ़ाता हूँ, आप लोग देखिए इसको। तो आप लोग मित्रों देखिएगा, कुछ पॉइंट्स मैं आपको पढ़ाता हूँ। Agriculture surplus resulted into the development of trade and commerce, which ultimately resulted into the development of taxation system, prepared the material foundation over which second phase of urbanization took place. कृषि के विस्तार के चलते व्यापार और वाणिज्य का विस्तार हुआ, जिसके चलते कर प्रणाली का विस्तार हुआ, जिसकी नींव पे नगरीकरण का द्वितीय चरण आया था। इकोनॉमिक एक्टिविटीज मित्रों mahajanpad पीरियड में बढ़ने लगी थी। अब देखो मित्रों, ये हमने इकोनॉमिक चेंजेस तो समझे कि कृषि के सरप्लस होने में इकोनॉमिक चेंजेस कैसे आते हैं और अर्बनाइजेशन कैसे आता है, लेकिन मित्रों ऋग्वैदिक काल से लेके मौर्य काल तक या mahajanpad काल तक एग्रीकल्चर ने केवल इकोनॉमी में ही परिवर्तन नहीं लाया, बल्कि कृषि का पॉलिटी में भी परिवर्तन था। मैं आप लोगों को एक एग्जांपल से समझाता हूं, आप लोग ये देखिए, economy and military power correlation. मित्रों अगर मैं आप लोगों से पूछूँगा कि सर्कल वाले डायग्राम में, अच्छा ये क्या है सर्कल वाला डायग्राम, किस बारे में भैया? इस डायग्राम को देख के आप लोगों को जीडीपी कंट्रीब्यूशन देश का पता लगेगा, किस देश का कितना जीडीपी कंट्रीब्यूशन है। तो सबसे ज्यादा जीडीपी कंट्रीब्यूशन आपको 24.32% दिखेगा अमेरिका का। मतलब अमेरिका की अर्थव्यवस्था वर्ल्ड में 24, हालाँकि ग्राफ थोड़ा सा पुराना है मित्रों, माफ करिएगा, मैं थोड़ी सी माफी चाहूँगा आपसे, थोड़ा सा पुराना ग्राफ है लेकिन हमारे रेफरेंस के लिए सही है, 2017 का है लेकिन हमारे रेफरेंस के लिए ठीक है, कम से कम हम जो मुद्दा समझना चाहते हैं वो तो समझ लें। तो अमेरिका के जीडीपी कंट्रीब्यूशन भैया सबसे ज्यादा है। दूसरी तरफ मित्रों आप लोगों को यूनाइटेड स्टेट्स का आप लोगों को इसमें पता लगेगा मिलिट्री एक्सपेंडिचर, सैन्य खर्चा। भैया 2020 के डाटा के हिसाब से China, India, Russia, Saudi Arabia, France, Germany, United Kingdom, Japan, South Korea, Brazil, समझ रहे हैं आप लोग, कई सारे देशों का मिला के इतना मिलिट्री एक्सपेंडिचर नहीं है जितना यूएसए का अकेला है।
भारत की जीडीपी मित्रों तीन ट्रिलियन डॉलर है। उस तीन ट्रिलियन डॉलर में से अगर आप परसेंटेज निकालोगे ना, लगभग आप मान के चलो कितना बड़ा परसेंटेज हिस्सा भारत की जीडीपी का यूएसए केवल अपनी मिलिट्री पे खर्च कर देता है, ब्लू वाटर नेवी पे खर्च कर देता है। ऐसा क्यों हो रहा है मित्रों? देखो मित्रों, ऐसा नहीं हो सकता कि आप कंगाली की कब्र पे, मतलब ऐसा नहीं हो सकता कि आप लोग ऐसा कभी भी नहीं सोच सकते कि अमेरिका की जीडीपी उतनी ज्यादा मजबूत नहीं है और अमेरिका मिलिट्री एक्सपेंडिचर कर रहा है। कोई भी देश मित्रों अपनी इकोनॉमिक स्थिति के रेशियो में ही अपने मिलिट्री एक्सपेंडिचर को करेगा। ऐसा थोड़ी ना है कि वो मतलब उसके पास इकोनॉमिक हालात उसके ज्यादा मजबूत नहीं और वो मिलिट्री एक्सपेंडिचर कर रहा है। तो आप लोग एक बात याद रखो कि मिलिट्री और इकोनॉमिक पावर आपस में जुड़ी हुई होती है। आपकी जब इकोनॉमिक पावर मजबूत होगी तो ही आप लोग मिलिट्री पावर भी मजबूत बन पाओगे। अगर आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत है तो आप सैन्य शक्ति भी मजबूत बन पाओगे। यूएसए इसका सबसे बड़ा उदाहरण है। यूएसए की करेंसी डॉलर वर्ल्ड में सबसे मजबूत करेंसी है और मिलिट्री एक्सपेंडिचर भी सबसे हाई है, सबसे बड़ी ब्लू वाटर नेवी है यूएसए की। तो समझने की बात है कि इकोनॉमी और पॉलिटी, इकोनॉमी और मिलिट्री में आपस में क्या होता है मित्रों, कोरिलेशन होता है। मतलब एक अच्छी मिलिट्री को सस्टेन करने के लिए, एक अच्छी सेना को बनाए रखने के लिए एक अच्छी अर्थव्यवस्था की आवश्यकता होती है, एक अच्छी इकोनॉमी की आवश्यकता होती है। अब मित्रों आप लोग समझिए मेरी बात को अच्छी तरीके से, ऋग्वैदिक पीरियड में अच्छी इकोनॉमी थी ही नहीं, क्योंकि एग्रीकल्चर का सरप्लस था ही नहीं, इसलिए राजा पावरफुल नहीं था। लेकिन जैसे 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 mahajanpad पीरियड में कृषि का विस्तार हुआ, एग्रीकल्चर में आयरन का कंट्रीब्यूशन बढ़ा, ट्रेड एंड कॉमर्स में मैसिव एक्सपेंशन हुआ, टैक्सेशन सिस्टम का विस्तार हुआ, वैसे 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 राजा की इनकम के सोर्सेज भी तो बढ़ेंगे ना। जब आपकी कर प्रणाली का विस्तार होगा तब राजा की आय का स्रोत बढ़ेगा, राजा की आय का स्रोत बढ़ेगा तो अब वो सेना और नौकरशाही पे खर्च भी कर पाएगा, और जब राजा सेना और नौकरशाही पे खर्च कर पाएगा तब उसकी ताकत भी बढ़ेगी, तब केंद्रीकरण भी बढ़ेगा। मेरी बात आप तक पहुँच रही है मित्रों? एग्रीकल्चर के एक्सपेंशन ने दो धारी तलवार के रूप में काम किया। एक तरफ इसने मित्रों सेकंड फेज ऑफ अर्बनाइजेशन की नींव रखी, तो दूसरी तरफ इसने राजा की पावर को भी मजबूत मित्रों कर दिया। मेरी बात आप तक पहुँच रही है कि नहीं? I hope ये बात आपको समझ में आ रही है।
इंटरनेट के माध्यम से आप ये वीडियोस देखते हो, मैं पता नहीं देश के किस कोने में हूं, आप पता नहीं देश के किस कोने में हो, और हमारे बीच का जो कम्युनिकेशन है उससे मेरी बात आप तक पहुंच तो पाती है ना। इंटरनेट कनेक्टिविटी हमारे बीच में एक रुकावट तो नहीं बनती है ना। तो मित्रों, एग्रीकल्चर का एक्सपेंशन अपने साथ कई सारी संभावनाएं लाएगा। और जिस पॉइंट से मैंने आज की क्लास की शुरुआत करी थी, आप लोग उस पॉइंट को याद कीजिए। क्या पॉइंट था कि कृषि का विस्तार आगे के परिवर्तन के रास्ते को कैसे प्रशस्त कर रहा है। How the agriculture expansion is creating the path for the changes of the future. कैसे कैसे कर रहा है भैया? कृषि के विस्तार मतलब सरप्लस इकोनॉमी, मतलब टैक्सेशन सिस्टम, मतलब ट्रेड एंड कॉमर्स, मतलब राजा की इनकम के सोर्सेस, मतलब मिलिट्री आर्मी, मतलब राजा की पावर बढ़ना, मतलब second phase of urbanisation. I hope my dear friends you are able to connect the dots. लेकिन मित्रों, इन डॉट्स को और अच्छी तरीके से कनेक्ट करने के लिए ये पीपीटी, पीपीटी का आपको अच्छे से अध्ययन करना पड़ेगा। आप लोगों को इन चार्ट्स के ऊपर भी अच्छा खासा टाइम स्पेंड करना पड़ेगा। तो आप लोगों को ये चार्ट पूरे और ये पीडीएफ पूरी Telegram Channel में मिल जाएगी। टेलीग्राम, Telegram Channel की लिंक आपको कमेंट सेक्शन में मैंने दे दी।